नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। UP POLICE भर्ती 2022 के अंतर्गत अगर आप ASSISTANT OPERATOR, HEAD OPERATOR या रेडियो ऑपरेटर की तैयारी करें तो आपके लिए साइंस की क्लास स्टार्ट हो चुकी है। ये हमारी क्लास नंबर 40 है। इसके पहले हमने 39 तक अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा तो आप चैनल की प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए, वहाँ पर जाकर के आप हर एक क्लास को क्रम के अनुसार देख सकते हैं, या फिर आप टेलीग्राम पर भी अगर आप ज्वाइन हैं तो टेलीग्राम के माध्यम से भी आप गाइस लिंक के माध्यम से देख सकते हैं हर एक क्लास को। ठीक है, आपका सिलेक्शन आपकी मुट्ठी में है, आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप किस तरीके से तैयारी करते हैं, आप किस तरीके से अपने समय को मैनेज करते हैं। मेरे प्यारे भाई, आइए आज की इस क्लास की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को बता दें कि कल यानी गाइस 18 जून को आपके फिजिक्स के 500 प्रश्नों की ज़बरदस्त जहरीले प्रश्न की क्लास होने वाली है। बहुत ही बेहतरीन लाजवाब क्लास आपकी होने वाली है। तो आप सभी प्यारे भाई बहन कल 18 जून शाम 7 बजे लाइव जरूर आइएगा, बहुत ही लाजवाब आपकी क्लास होने वाली है। आइए मेरे प्यारे भाई आज के इस क्लास की शुरुआत करते हैं। आपके सामने पहला क्वेश्चन रखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि पराश्रव्य तरंगों का उपयोग होता है। अब आपको गाइस ऑप्शन देख करके बताना है सही आंसर क्या होगा। देखो, जो पराश्रव्य तरंगे हैं गाइस, गहरे जल में डूबी वस्तुओं की खोज तथा उनकी गहराई ज्ञात करने के लिए किया जाता है, बिल्कुल सही है। यकृत हो गया, लीवर हो गया, अग्न्याशय हो गया, वृक्क हो गया, हृदय हो गया, इन जैसे मानव अंगों के रोगों व असमानताओं के निदान हेतु भी इसका प्रयोग किया जाता है पराश्रव्य तरंग का, ये भी सही है। तेल व खनिज निक्षेपों के भूमिगत चित्रांकनों के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है, ये भी सही है। मतलब उपरोक्त सभी प्रयोजनों हेतु किया जाता है। ऑप्शन डी जो है यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला आपके सामने मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आप देख लो, पहले पराश्रव्य तरंगों की जो आवृत्ति है ये बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है, याद रखना, ठीक है। अगला है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाती है। अब आपको ये बताना है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब होगा। मेरे प्यारे भाई याद रखना, पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब होगा? जब प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जाएगी और आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक के साथ होगा। मेरे प्यारे भाई मैंने क्या कहा, जब प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जाएगी और आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक के साथ होगा, ठीक है। सही आंसर यहाँ पर क्या होगा आपका? ऑप्शन सी, जो भी बता रहे हैं ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि एसआई इकाई में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सभी जानते होंगे, तो फटाफट आंसर दे दीजिए मेरे प्यारे भाई, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा।
करेक्ट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका डायोप्टर। एस आई इकाई में लेंस की शक्ति की इकाई जो है वो डायोप्टर हो जाएगी। अगला क्वेश्चन मेरे प्यारे भाई आपके सामने, आवर्धक लेंस वास्तव में कौन से लेंस होते हैं? उत्तल, अवतल या फिर दोनों या फिर कोई नहीं। आवर्धक लेंस वास्तव में कौन से लेंस होते हैं? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा उत्तल लेंस। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन है उत्तल लेंस बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख लो मेरे प्यारे भाई, उत्तल लेंस को आवर्धक लेंस भी कहा जाता है। उत्तल लेंस के द्वारा सूक्ष्म वस्तु का प्रतिबिंब परिवर्धित करके देखा जा सकता है, मतलब बड़ा करके देखा जा सकता है। जब वस्तु को उत्तल लेंस के प्रकाश केंद्र एवं फोकस के बीच में रखा जाता है तो उसका जो गाइस प्रतिबिंब है ये बड़ा, आभासी एवं सीधा प्राप्त होता है। उत्तल लेंस को रीडिंग ग्लास भी कहा जाता है, ये आपसे पूछा जा सकता है। तो ये टॉपिक, ये बिंदु जो है, ये जो लिखा गया, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए मेरे प्यारे भाई, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला आपके सामने माइक्रोस्कोप प्रयुक्त किया जाता है तारों को देखने के लिए, रक्तदाब की जांच करने के लिए, सूक्ष्म वस्तुएं देखने के लिए या ताप की जांच करने के लिए। माइक्रोस्कोप या फिर जिन्हें आप कहते हो सूक्ष्मदर्शी, तो माइक्रोस्कोप या सूक्ष्मदर्शी का उपयोग किसके लिए किया जाता है मेरे प्यारे भाई? सूक्ष्म वस्तुएं देखने के लिए। सही आंसर यहाँ पर क्या होगा आपका? ऑप्शन सी। जो भी प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं कि सूक्ष्म वस्तुओं को देखने के लिए हम माइक्रोस्कोप का प्रयोग करते हैं, बिल्कुल सही हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला आपके सामने मेरे प्यारे भाई सूक्ष्मदर्शी प्रयुक्त होता है निम्नलिखित के अध्ययन के लिए। बस वही क्वेश्चन आपसे कहा गया, थोड़ा सा घुमाया गया है, फटाफट आंसर दीजिए, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई अगर आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार क्लास को दिल की गहराई से लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लिए मेहनत करते हैं पूरी जी जान शिद्दत के साथ आपके लिए लगे हैं, अपना कीमती समय खर्च करते हैं, तो आप सभी की जिम्मेदारी है, फर्ज बनता है कि कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही सकते हो। तो देखो सूक्ष्मदर्शी जो है ये प्रयुक्त होता है मेरे प्यारे भाई छोटी वस्तुओं के अध्ययन के लिए। करेक्ट होगा आपका ऑप्शन बी। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी यहाँ पर बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई दूर की वस्तुओं के लिए हम दूरदर्शी का प्रयोग करते हैं, ठीक है, लेकिन छोटी वस्तुएँ जो है गाइस इनके लिए हम सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग करते हैं। अगला आपके सामने मेरे प्यारे भाई कि हरे पत्तों वाला पौधा लाल प्रकाश में देखने पर कैसा दिखाई देगा? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। हरे पत्तों वाला पौधा लाल प्रकाश में देखने पर कैसा दिखाई देगा?
करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर आपका, वो हो जाएगा काला दिखाई देगा। जो भी प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर काला बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने मेरे प्यारे भाई, इसको आप देखिए, प्रकाश के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? अब आपको ये बताना है कि इसमें प्रकाश के लिए कौन सा कथन गलत लिखा गया है। फटाफट आंसर दो। मेरे प्यारे भाई, आप सभी जानते हैं कि ध्वनि की गति से अधिक तीव्रता से चलता है, मतलब प्रकाश जो है ये सबसे अधिक गति से चलता है, ध्वनि से भी तेज चलता है। क्योंकि गाइस आपने बरसात के मौसम में देखा होगा कि जब गाइस बादल होते हैं तो गाइस जो बिजली की चमक है ये पहले सुनाई देती है और जो उसकी गाइस गड़गड़ाहट है या जो गाइस उसके गरजने की आवाज़ है वो बाद में सुनाई देती है। इसका यही कारण है कि जो गाइस ध्वनि की चाल है ये प्रकाश की चाल की तुलना में बहुत कम होती है। इसकी वजह से प्रकाश की चाल अधिक है। प्रकाश की चाल अधिक होने के कारण प्रकाश जो है या बिजली की चमक हमें सबसे पहले दिखाई देती है। तो पहला कथन तो बिल्कुल सही होता है। वह निर्वात में भी गुजर सकता है, ये जो है मेरे प्यारे भाई ये बिल्कुल सही लिखा गया। क्यों? क्योंकि प्रकाश निर्वात में चल सकता है, केवल और केवल ध्वनि ही ऐसी गाइस तरंग है जो निर्वात में नहीं चल सकती। मतलब यहाँ पर जो आपका ऑप्शन बी है ये भी सही होता है। ऑप्शन सी देखो, वह निर्वात में से नहीं गुजर सकता, ये बिल्कुल गलत लिखा गया क्योंकि प्रकाश जो है मेरे प्यारे भाई ये निर्वात में भी चल सकता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी जो है ये इनकरेक्ट लिखा गया है, दैट मीन्स ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, जो प्रकाश की चाल है ये निर्वात में होती है तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। और मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आप देखो जो गाइस ध्वनि का वायु में चाल है ये है 332 मीटर प्रति सेकंड। प्रकाश की चाल जब आपसे पूछा जाएगा तब आप कहेंगे तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। जब आपसे ध्वनि की वायु में चाल पूछी जाएगी तब आप कहेंगे 332 मीटर प्रति सेकंड। अगला, प्रकाशीय तेज निम्नलिखित सिद्धांत पर कार्य करता है। प्रकाशीय तेज जो है ये किसके सिद्धांत पर कार्य करता है, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई परावर्तन, करेक्ट हो जाएगा आपका रिफ्लेक्शन। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा, करेक्ट है। कि अगला क्वेश्चन है कि सूखा बालू चमकीला क्यों दिखाई देता है जबकि गीला बालू द्वितीय दिखाई देता है, आखिर क्यों? इसका कारण बताइए, राइट आंसर क्या होगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम की दृष्टि से, तो बताइए इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। आपने देखा होगा मेरे प्यारे भाई सूखे बालू जो होते हैं वो गाइस धूप में थोड़े चमकीले नजर आते हैं, किरकिरी जैसे गाइस आपको चमकते हुए नजर आते होंगे। इसका कारण क्या है मेरे प्यारे भाई, याद रखना इसका मुख्य रूप से जो कारण है यह है प्रकाश का परावर्तन। करेक्ट क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसके कारण, इसका जो कारण है यह है प्रकाश का परावर्तन। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा, जो भी बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने प्रकाश का दो अलग स्वरूप है, कौन कौन सा?
बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? प्रकाश का दो अलग स्वरूप कौन कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा बी वर्तन तथा फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव। करेक्ट क्या होगा? बी वर्तन तथा फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव जो है ये प्रकाश का दो अलग अलग स्वरूप हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला आपके सामने क्षितिज के समीप सूर्य और चंद्रमा दीर्घवृत्ताकार रूप में परिवर्तित होते हैं, इसका कारण क्या है? मेरे प्यारे भाई बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर आपका वो हो जाएगा अपवर्तन। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं अपवर्तन बिल्कुल सही हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला आपके सामने ऐसी तरंगें जिनका ध्रुवीकरण नहीं हो सकता कौन सी तरंगें कहलाती हैं? तो ऐसी तरंगें जिनका ध्रुवीकरण नहीं हो सकता वह तरंगें जो हैं मेरे प्यारे भाई यह अनुदैर्ध्य तरंगे कहलाती हैं। मतलब ऑप्शन डी यहाँ पर आपका जो है ये बिल्कुल लॉक होगा। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी यहाँ पर बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने प्रकाश निर्वात में भी चलता है क्योंकि प्रकाश जो है ये संबंधित है गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से, विद्युत क्षेत्र से, चुंबकीय क्षेत्र से या फिर गुरुत्वाकर्षण और विद्युत दोनों से। याद रखना मेरे प्यारे भाई प्रकाश जो है ये निर्वात में भी चल सकता है क्योंकि ये जो है ये चुंबकीय क्षेत्र से संबंधित है। करेक्ट यहाँ पर क्या होगा आपका ऑप्शन सी, जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। लाल रंग नीले रंग से किस बात में भिन्न है? लाल रंग जो है ये नीले रंग से किस रूप में भिन्न है? आवृत्ति, आयाम, तरंग दैर्ध्य या फिर सभी से। मेरे प्यारे भाई अगर आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेहनत आपके लिए ही करते हैं, पूरी जी जान शिद्दत आपके लिए ही लगाए हैं, अपना कीमती समय आपके लिए ही खर्च करते हैं, तो जिम्मेदारी आपकी है, कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही दिया करो। एंड जो भी प्यारे भाई बहन चैनल पर पहली बार आए मैं सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे ताकि आने वाली हर लाइव क्लास की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिला करे। तो मेरे प्यारे भाई अगर आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार क्लास को दिल की गहराई से सभी प्यारे भाई बहन लाइक ज़रूर कर देंगे। एंड जो चैनल पर पहली बार आए मैं सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे ताकि आने वाली हर लाइव क्लास की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिला करे। मेरे प्यारे भाई क्वेश्चन आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया, लाल रंग नीले रंग से किस बात में भिन्न है? तो मेरे प्यारे भाई यहाँ पर जितनी भी बातें लिखी गई हैं सभी से अलग है। करेक्ट क्या होगा, आवृत्ति भी है, आयाम भी है, तरंग दैर्ध्य से भी अलग है, मतलब ऑप्शन नंबर डी सभी से। थोड़ा इसका एक्सप्लेनेशन देख लो मेरे प्यारे भाई। यहाँ पर आप देखो आवृत्ति कोई घटना इकाई समय में जितनी बार घटित होती है उस घटना को उसकी आवृत्ति कहते हैं और आवृत्ति बराबर होता है गाइस उसका आवर्तकाल का व्युत्क्रम। ठीक है, अगला आपके सामने कि मायोपिक जो गाइस है मायोपिक है आँख, इसे किसके प्रयोग के द्वारा ठीक किया जा सकता है? मायोपिक का मतलब होता है मेरे प्यारे भाई निकट दृष्टि दोष, ठीक है। मायोपिक का मतलब क्या होता है? निकट दृष्टि दोष, ये होता है मायोपिक। और मायोपिक के गाइस जो है या निकट दृष्टि दोष जो है, इसे हम किसकी सहायता से सही कर सकते हैं? सही आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा अवतल लेंस की सहायता से। जो भी प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ए अवतल लेंस बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला आपके सामने मेरे प्यारे भाई निकट दृष्टि दोष या फिर जिन्हें आप शॉर्ट साइटेडनेस भी कहते हैं, सही की जा सकती है। बस वही क्वेश्चन कहा गया है मेरे प्यारे भाई, मैंने अभी आप सभी को बताया, आपने ध्यान दिया होगा कि जो गाइस निकट दृष्टि दोष है या फिर जिन्हें आप मायोपिक कहते हैं, जिन्हें आप मायोपिक कहते हैं या निकट दृष्टि दोष कहा जाए मेरे प्यारे भाई, इनको हम किन की सहायता से सही कर सकते हैं? तो राइट होगा आपका, वो हो जाएगा कॉनकेव लेंस, करेक्ट हो जाएगा आपका अवतल लेंस। जो भी बता रहे प्यारे भाई ऑप्शन डी कॉनकेव लेंस या अवतल लेंस की सहायता से बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, परफेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला आपके सामने पानी में हवा के बुलबुले किस लेंस की भांति व्यवहार करते हैं या किस लेंस की तरह कार्य करते हैं? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर दो मेरे प्यारे भाई। पानी में जो हवा के बुलबुले हैं गाइस, ये उभयोत्तल लेंस की भांति कार्य करते हैं। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, सूर्य से पृथ्वी तक पहुँचने में सूर्य प्रकाश को कितना समय लगता है? देखो यहाँ पर मोटा मोटा कहा गया है, अगर आपसे एग्जैक्ट कहा जाए तो कहीं कहीं आपको आठ मिनट सोलह पॉइंट छः सेकंड का समय मिलेगा, कहीं आपको आठ मिनट सोलह सेकंड मिलेगा मेरे प्यारे भाई। लेकिन मोटे तौर पे कहा जाए तो जो सूर्य का प्रकाश है ये पृथ्वी तक आठ मिनट में पहुँचता है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। तो जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ज़रा इसकी एक्सप्लेनेशन को देख लेना, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे भाई। सूर्य से पृथ्वी तक पहुँचने में सूर्य के प्रकाश को आठ मिनट बीस सेकंड या मोटे तौर पर कहा जाए तो 500 सेकंड तक का समय लगता है। सूर्य से पृथ्वी के बीच की दूरी एक खगोलीय मात्रक या एक खगोलीय दूरी होती है, या जिन्हें आप एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं। एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बराबर होता है one point four nine six into ten की पावर एलेवन मीटर या फिर कहा जाए तो 150 मिलियन किलोमीटर। मेरे प्यारे भाई सूर्य जो है यह एक प्रकार का तारा है। सूर्य के बाह्य सतह का जो तापमान है यह लगभग 6000 डिग्री सेल्सियस तक का है। अगला आपके सामने मेरे प्यारे भाई क्वेश्चन है कि रेडियो कार्बन काल निर्धारण तकनीकी का प्रयोग जो है ये किसके लिए किया जाता है? इसका आंसर आप बताएंगे मेरे प्यारे भाई फटाफट, राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जीवाश्मों की आयु निर्धारण के लिए किया जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने मेरे प्यारे भाई, पृथ्वी की आयु का आकलन जो है ये किसके निर्धारण से किया जाएगा? फटाफट आंसर दो, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा?
सही आंसर हो जाएगा यूरेनियम काल निर्धारण हेतु किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई, यहाँ पर आप देख लो इसके एक्सप्लेनेशन को, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन लिखे गए हैं, ये पूरा देख लो। पृथ्वी की आयु का आकलन जो है ये यूरेनियम काल निर्धारण से किया जाता है। पृथ्वी, पहाड़, चट्टान, पुरानी इमारतें या फिर भवन इत्यादि की आयु जो है गाइस ये यूरेनियम डेटिंग विधि से ज्ञात किया जाता है, ठीक है। पोटेशियम आर्गन डेटिंग विधि द्वारा पुराने शैलों, अभ्रक एवं जो गाइस प्लेट स्पार हैं इसकी आयु को ज्ञात करते हैं। रूबिडियम जो स्ट्रांसियन होते हैं इसकी डेटिंग विधि द्वारा हम दूसरे ग्रहों या उपग्रहों जैसे मंगल हो गया, बृहस्पति हो गया या उपग्रह में बात करें चंद्रमा हो गया, इन सभी के गाइस पिंडों की आयु को हम ज्ञात करते हैं रूबिडियम स्ट्रांसियन डेटिंग विधि द्वारा, ठीक है। और जो गाइस यहाँ पर लिखा गया है क्लोरीन थर्टी सिक्स, इसकी डेटिंग विधि द्वारा हम समुद्री जल की आयु का पता लगाते हैं, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आपने देख लिया यूरेनियम के द्वारा गाइस हम पृथ्वी की आयु का आकलन करते हैं। यहाँ पर आप देख लिया यूरेनियम डेटिंग विधि के द्वारा हम पृथ्वी, पहाड़, चट्टान या पुरानी इमारतों का आकलन करते हैं। पोटेशियम आर्गन डेटिंग विधि द्वारा गाइस हम पुराने सेल, अभ्रक या प्लेट स्पार की आयु का ज्ञात करते हैं। रूबिडियम स्ट्रांसियन डेटिंग विधि के द्वारा हम उपग्रह हो गए या ग्रहों की गाइस जो वहाँ पर अलग पिंड हैं या कोई अन्य अन्य पिंड है उसकी आयु को ज्ञात करते हैं। एंड क्लोरीन थर्टी सिक्स के डेटिंग विधि द्वारा हम समुद्री जल की आयु को पता लगाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, वैज्ञानिकों को का उनके आविष्कारों से मिलान कीजिए। अब आपको ये बताना है गाइस, यहाँ पर वैज्ञानिक नेम दिए गए हैं और यहाँ पर उनसे संबंधित आविष्कार दिए गए हैं। अब आपको मिलान करके नीचे दिए गए कोड भाषा का प्रयोग करके सही उत्तर बताना है, राइट आंसर क्या होगा। अब यहाँ पर आप देखो मेरे प्यारे भाई, जी मार्कोनी के द्वारा रेडियो का आविष्कार किया गया। इसके अलावा मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आप देखो जो जे एल वेड हैं गाइस, इन्होंने टेलीविज़न का आविष्कार किया। अलेक्जेंडर ग्राहम बेल जो है मेरे प्यारे भाई, इन्होंने किसका आविष्कार किया, यहाँ पर आप देखो गाइस जो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल हैं इन्होंने टेलीफोन का आविष्कार किया। एंड जो थॉमस अल्वा एडिसन जी हैं इन्होंने ग्रामोफोन का आविष्कार किया। मतलब यहाँ पर आपका होगा A two V three and C four और डी वन। तो मतलब ए टू वी थ्री यानी two three four one two three four one यानी ऑप्शन नंबर डी आपका जो है ये बिल्कुल सही होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। जरा इसका एक्सप्लेनेशन को और थोड़ा अच्छे से देख लो मेरे प्यारे भाई। यहाँ पर आप देख लो जो गाइस मानचित्र हैं इसको सुमेरियनों के द्वारा गाइस सबसे पहले बनाया गया था। प्लास्टिक जो है गाइस ये अलेक्जेंडर पार्क्स के द्वारा, मशीन गन जो है गाइस ये सर जेम्स पकल के द्वारा, थर्मल जो प्लास्क है ये डेवार के द्वारा और सिनेमा जो है ये लाउस निकोलस के द्वारा, लाउड स्पीकर जो है ये हॉरेस शॉर्ट के द्वारा गाइस इसकी आविष्कार की गई थी। वायुमंडल की ओजोन परत हमें किससे बचाती है, इसका आंसर आप बताइए, राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर दीजिए।
सही आंसर हो जाएगा अल्ट्रावायलेट किरण से। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने मेरे प्यारे भाई, किसी हवाई जहाज की ऊंचाई मापने के लिए जो प्रयुक्त उपकरण है वह कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अल्टीमीटर का। गाइस अल्टीमीटर के माध्यम से हम किसी भी हवाई जहाज़ की ऊंचाई को माप सकते हैं। मेरे प्यारे भाई इसका एक्सप्लेनेशन को आप देख लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मेरे प्यारे भाई जो वायु की गति है इसको हम एनीमोमीटर के द्वारा मापते हैं, या फिर कहा जाए तो गाइस वायु की गति जो है ये पवन वेग मापी के द्वारा भी मापा जाता है। पवन वेग मापी ही एनीमोमीटर का दूसरा नाम है। वायुमंडलीय गाइस जो बैरोमीटर है इसके द्वारा हम वायुमंडलीय दाब को मापते हैं। और मेरे प्यारे भाई जो पोटोमीटर है इसकी सहायता से हम पौधों में वाष्पोत्सर्जन की दर को मापते हैं, ठीक है। और जो गाइस माइक्रोटोम है इसकी सहायता से हम किसी भी वस्तु को छोटे छोटे टुकड़ों में काटने वाले यंत्र जो है गाइस ये माइक्रोटोम हो जाएगा। अगला आपके सामने मेरे प्यारे भाई ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक टीवी सेट को संचालित करने के लिए टीवी रिमोट कंट्रोल निम्नलिखित में से किसका उपयोग करती है? देखो मेरे प्यारे भाई यह क्वेश्चन जो है ये आपका होगा सूक्ष्म तरंगों का। अगर आपको कहीं ऑप्शन में अवरक्त किरण मिलती है तो आप, आप वो भी बताएंगे, लेकिन अगर सूक्ष्म तरंग मिलता है तो आप ये भी बताएंगे। हालांकि गाइस अगर आपको अवरक्त और सूक्ष्म दोनों मिलता है तब आप कहेंगे अवरक्त ही बताएंगे, ठीक है। हालांकि अवरक्त एक प्रकार की किरण है ना कि तरंग, लेकिन गाइस आपको कहीं कहीं ऑप्शन में देखने को मिल भी सकता है। अगला आपके सामने सबसे आ, सब से कम तरंग वाली किरण है, मतलब ये हुआ मेरे प्यारे भाई इसमें सबसे कम जो गाइस लंबाई वाली किरण है, तरंग लंबाई वाली किरण है वह कौन सी होगी? फटाफट आंसर दो। सही आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा गामा किरण। जो भी प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर गामा किरण बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन बम जो है ये किस सिद्धांत पर बनाया जाता है? फटाफट आंसर दो मेरे प्यारे भाई, राइट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा न्यूक्लियर फ्यूजन, ऑप्शन बी। इसके एक्सप्लेनेशन को देख लो। हाइड्रोजन बम जो है मेरे प्यारे भाई ये न्यूक्लियर फ्यूजन या फिर जिन्हें आप कहते हो नाभिकीय संलयन, इसके सिद्धांत पर आधारित है। तो वहीं परमाणु बम जो है ये न्यूक्लियर फिशन या जिन्हें आप नाभिकीय विखंडन कहते हो, इनके सिद्धांत पर आधारित है। परमाणु बम का जो गाइस निर्माण है ये ओपेनहाइमर ने किया था, तो वहीं हाइड्रोजन बम का जो निर्माण है ये एडवर्ड टेलर ने किया था। ये पूरा आपसे पूछा जा सकता है, याद रखना मेरे प्यारे भाई। अगला आपके सामने डी ब्रॉगली की परिकल्पना के अनुसार इलेक्ट्रॉन क्या है? कण है, तरंग है या कण तरंग दोनों है या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। मेरे प्यारे भाई अगर आपने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया है तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन लाइक जरूर कर देंगे, जिम्मेदारी आपकी है, फर्ज आपका बनता है। डी ब्रॉगली की परिकल्पना के अनुसार जो गाइस इलेक्ट्रॉन है या कण भी है और तरंग भी है, मतलब ए एंड बी दोनों आपका बिल्कुल सही होगा।
अगला, द्रव्य की प्रकृति, द्रव्य की तरंग प्रकृति का सिद्धांत कौन सी घटना द्वारा सर्वोत्तम रूप से स्पष्ट होता है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। करेक्ट हो जाएगा इलेक्ट्रॉन विवर्तन, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई, आज की हमारी मेहनत आप सभी को कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। इसके अलावा आपका स्कोर कितना रहा 29 क्वेश्चन में कमेंट में ज़रूर बताना। इसके अलावा मेरे प्यारे भाई, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि आने वाली हर लाइव क्लास को नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिला करे। इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर मिलेगी। टेलीग्राम चैनल है exam guruji by arvind sir के नाम से। टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। Exam guruji by arvind sir के नाम से टेलीग्राम चैनल है, आप जाकर के इसकी पीडीएफ को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। विथ आंसर के साथ आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। मेरे प्यारे भाई, आज की हमारी मेहनत आप सभी को कैसी लगी ज़रूर बताना, और इसके अलावा अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक भी कर दिया करें। मेरे प्यारे भाई, आज की इस बेहतरीन लाजवाब क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं दूसरे नई क्लास में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए।